मध्यप्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव के पहले कांग्रेस और भाजपा के नेता एक दूसरे को किसी भी मुद्दे पर बख्शने के मूड में नहीं है। कुछ ऐसा ही मामला SHAHDOL में सामने आया है, जहां प्रदेश भाजपा अध्यक्ष वीडी शर्मा पर कांग्रेस ने ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन का आरोप लगाया है।
मध्य प्रदेश के BJP अध्यक्ष वीडी शर्मा रविवार को SHAHDOL दौरे पर पहुंचे, जहां उन्होंने युवा मोर्चा द्वारा आयोजित बाइक रैली में खुद बाइक चलाते नजर आए। इस दौरान वीडी शर्मा ने हेलमेट नहीं लगाया था, जिस पर कांग्रेस ने वीडी शर्मा और पुलिस प्रशासन पर निशाना साधा और पुलिस से चालान काटने की मांग की है। जिला कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष अजय अवस्थी ने आरोप लगाते हुए कहा कि वीडी शर्मा सत्ता का दुरुपयोग कर रहे हैं। यदि आम आदमी के पास वाहन के सभी कागज होने के बाद भी ट्रैफिक पुलिस चालान काट देती है, लेकिन जब सत्ता की बात आती है तो पुलिस के सारे नियम कानून शिथिल हो जाते हैं।
आज मेरा सीधा सीधा आरोप है कि यहाँ की पुलिस, अगर आप गाड़ी में सारे कागजात रखे हो तब भी चालान करती हुई नजर आती है। दो दो सवारी, तीन तीन सवारी, आज लोग इतना इन्होंने यातायात नियमों का माहौल उड़ाया। मेरा पुलिस प्रशासन से सीधा आरोप है कि आज वीडी शर्मा का उनको चालान करना चाहिए बिना हेलमेट का, और जितने भी आज जिन लोगों ने यातायात नियमों की धज्जियां उड़ाई, सारे लोगों के ऊपर कार्रवाई होना चाहिए।
SHAHDOL से निर्मल जायसवाल की रिपोर्ट।